ओके वेलकम बाक तो माई चानल, इन दिस वीडियो टुटोरियल, विल डिस्कस लैक हाव तो एक्स्टाक्ट करेंट प्राइस अफे स्टाक और अल्सो यह नो मार्केट प्राइस ठीक है इस एक्सामपल के अंदर हम बात करेंगे जो भी एक स्टाक का जो प्राइस है वो कैसे रिट्र करते है जो लाइव प्राइस है और साथ में जो मार्केट का जो प्राइस है यानि बीएसी यानि बॉमबे स्टाक एक्चेंज ठीक है तो दोनों एक्स्टार्ट करेंगे पाइथान से यानि यूजिंग वेब स्क्राइपिंग तो पहले मैंने यहाँ पर आया दिख यहाँ पर 3525 बूल के ठीक है और साथ में हाँ पर दूसरा जो यूर्ल में उसके हाँ पर गूगल.com slash finance slash course ठीक है और यह मार्केट का जो प्राइस हाँ यानि 65 सबसे पहले आपको लॉग इन करना है गूगल को लैप में या तो डिरेक्टल आप पाइटान का अडिल के अंदर भी आप इसको रन कर सकते हैं तो पहले हमारे जो पाकेज यहाँ पर बीएस पोर ठीक है यानि ब्यूटिफुल सूप उसके बाद में रिक्वेस्ट ठीक है और इसके बाद में आपको URL को यहाँ पर कॉपी करना तो पहले URL यह लिए था हाँ पर यानि यह वाला TCS का जो प्राइसम रिट्रीव करने वाले और नेक्स्ट हाँ पर रिजल्ट इपोल्स टू ठीक है रिक्वेस्ट रिक्वेस्ट डॉट डॉट जो गेट यहां पर हमारा यहां पर URL यहां पर है ठीक है उसके बाद में उसके बाद में आपर सूप इकोल्स टू तो पिकोल्स टू यानि यह जो पैकेज का नाम है इसको कॉल करेंगा ने प्यूटिफुल सूप ओकें और यहां पर भी हमको ढूना पर result परसर को सो result content content then parser, parser को यहां पर HTML parser को अभी call करते है HTML dot parser ठीक है और उसके बाद यहां पर अभी हमको labeled price यानि जो स्टॉक का जो प्राइस है, करेंट प्राइस, उसको अभी हम पे प्रिंट करना पर, तो चली वापस इस पेज में आते हाँ पर, यानि जो प्राइस अभी हमने आप बिस्प्ले किया, इस पे राइट गिक करना पर, इस पे राइट खिलक करना पर, यहाँ पर पर गिक करना पर, पर इस पे राइट खिलक करना पर, तो इस पेज में आते हों, अपी ओके और इसको यहां पे जो जाके यहां पे अभी पेस्ट करेंगे आप थिए है डुजीन के बाद तो पहले हाँ पे डिवीजीन थिकले और जो डुझास का जो नेम है सो class equals to class जो जहसा डुझास कि यहां तर विक टलर में आता क्योंकि यह conflict नहीं होना चाहिए ठीक है तो data in price अभी हम data को यहां पर print करेंगा आप then we'll take a print command यहां पर print करेंगे current price current price of tcs so tcs का current price है वो हम print करेंगा आप है वो value आके रुका है text data के अंदर चलिए इसको word को run करते हैं ओकी यहां पर देख सकते हैं यहां पर beautiful soup का not defined ओके अच्छा यहां पर इसको call करने आप इंपोर्ट import from BS4 from BS4 import beautiful soup चलिए इसको अभी run करते हैं इसको अभी जाके देखते हैं यहां पर देखिए प्राइस यहां पर आगा ओपूट देखिए आपे 3525 जो प्राइस यहां पर display होता तो वही प्राइस यहां पर आ गया है तो यह जो आसान तरीक होता जो भी आपको current price आपको रिट्रिक करना है तो साथ में यह market का price भी आप रिट्रिक होता है तो सिर्फ इसका भी जो URL है उतना ही चेंज करना तो इसका पहले ID चक करें आप है ID या class जो भी है उसका तो इसको उपर यहां पर क्या करो URL को कॉपी कर तो हाँ पर ओके दन अब इसको URL को मैं replace करूंगा तो इंसेड आप दाट PCS का जो price होगा वो तो अभी यहां पर प्रिंट करेंगे current price of market जो market का overall price है वो अब यहां पर प्रिंट करके देखते हैं आप है तो देखें आप है current price of market 65,828.41 तो यही जो price हमने retrieve क्या आप यह जो वेबसाइट है आप है Google Finance आप यह जो प्राइस से Yahoo Finance भी आप retrieve कर सकते ठीक है तो यह था a small example like how to retrieve you know that is current price of a stock as well as a market that is our stock market thank you